Hey everyone, very warm welcome to all of you. Welcome to LifesciencePathshala. मेरा नाम है आस्था गोस्वामी और आज ये photoperiodism की सेकंड क्लास है, ठीक है। पिछली क्लास में हम लोगों ने photoperiodism का हाफ पोर्शन कवर कर लिया था और बाकी का जो हाफ है वो आज हम कवर करेंगे और साथ ही कुछ Question की प्रैक्टिस भी करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम क्लास। उससे पहले मैं क्विक रिवीजन करा देती हूँ आपकी पिछली क्लास की, ठीक है। तो पिछली क्लासेस में हमने पढ़ा था फ्लावरिंग की फिजियोलॉजी के बारे में, ठीक है। हमें photoperiodism को पढ़ने से पहले ये पता होना चाहिए कि हम पढ़ क्यों रहे हैं इसको, ठीक है। तो photoperiodism जो है ये फ्लावरिंग के फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। इसीलिए हम photoperiodism पढ़ते हैं फ्लावरिंग के सेंस में, ठीक है। तो vernalization और photoperiodism जो है दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो कि फ्लावरिंग के मैकेनिज्म को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने photoperiodism पढ़ा था जिसका आधा पोर्शन पढ़ चुके हैं और आधा आज की क्लास में पढ़ेंगे। उसके बाद हम vernalization पे प्रोसीड करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि photoperiodism क्या है, इसकी हिस्ट्री पढ़ी थी, ठीक है, कुछ केसेस पढ़े थे जिस पे स्टडी की गई थी। और उसके बाद <clears throat> plants को पांच फोटोपीरियोडिक <clears throat> सॉरी पांच फोटोपीरियोडिक क्लासेस में कैटेगराइज किया गया था, जैसे कि शॉर्ट डे प्लांट, और ये शॉर्ट डे प्लांट का कुछ एक्सपेरिमेंट किया गया है और ये एक्सपेरिमेंट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने पिछली क्लास में अच्छे से समझाया है इसको, ठीक है। तो ये क्लास आप लोगों जिन लोगों ने नहीं देखा है आप अच्छे से पहले देख लीजिए, उसके बाद इस क्लास पे प्रोसीड करिए, क्योंकि अगर आप वो पहली क्लास नहीं देखेंगे तो आपको आज की क्लास ज़्यादा समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है ये photoperiodism का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है जहाँ से Question बनते ही रहते हैं, ठीक है। तो आप पिछली क्लास देख लीजिएगा, जिन्होंने देख लिया है वो आज की क्लास पे प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट है, उसी तरीके से लॉन्ग डे प्लांट है, फिर ये उसका एक्सपेरिमेंट है। उसके बाद तीन और कैटेगरी थी प्लांट्स की, day neutral, short long day plant and long short day plant, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं। उसके अलावा क्रिटिकल डे लेंथ क्या होता है और उसका एग्जाम्पल दे करके मैंने अच्छे से समझाया था, जो कि इस स्लाइड में लिखा हुआ है, ठीक है। इतना हम लोगों ने पिछली क्लास में कवर कर लिया था और आज हम उसके आगे पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे कुछ और चीज़ें हुई थी, ठीक है, तो हम उनको पढ़ते हैं। जैसे कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम है चलख्यान, ठीक है। 1932 में, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कुछ चीज़ें और बताई थी, ठीक है। 1932 में इन्होंने कुछ और चीज़ें बताई थी, कुछ नई चीज़ें बताई और photoperiodism में कुछ नया जोड़ दिया। कैसे, इन्होंने क्या बताया था वो पढ़ते हैं। इन्होंने ये प्रपोज किया कि under favourable conditions of photo period a stimulus is produced and this stimulus is hormonal in nature, that is florigen, ठीक है। तो ये जो चलख्यान थे इन्होंने ये कहा कि अगर प्लांट को फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन दी जाए या फिर अगर प्लांट जो है फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन में रख दिया जाए, ठीक है, तो उस समय क्या होता है कि प्लांट जो है एक स्टिमुलस प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और ये जो स्टिमुलस है, जो उत्तेजना है, इसका नेचर कैसा है? इसका नेचर होता है हार्मोनल। इसका मतलब क्या है कि ये जो स्टिमुलस प्रोड्यूस करता है प्लांट, ये एक तरीके का हार्मोन है, ठीक है। और उसका नाम उन्होंने क्या बताया? फ्लोरिजन, ठीक है। उन्होंने कहा कि अगर प्लांट को फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन में रखा जाए तो प्लांट जो है एक तरीके का स्टिमुलस प्रोड्यूस करता है जो कि हार्मोनल नेचर का है, मतलब एक तरीके का हार्मोन प्रोड्यूस करता है प्लांट, और उस हार्मोन को इन्होंने कहा फ्लोरिजन, ठीक है। और इस फ्लोरिजन को हम कहते हैं एक hypothetical flowering hormone. Hypothetical flowering hormone क्यों कहते हैं इसको? इसलिए कहते हैं क्योंकि ऐसा अज्यूम किया जाता है, ये एक हाइपोथेसिस दी जाती है कि हाँ एक हार्मोन है प्लांट में जो कि फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन में प्रोड्यूस होता है और फ्लावरिंग को इंड्यूस कराता है, ठीक है, इसलिए इसको हाइपोथेटिकल कहते हैं। और इसलिए क्योंकि ये एक हाइपोथेसिस की तरह काम करता है, एक्चुअल में आज तक किसी ने इस हार्मोन को आइसोलेट नहीं किया है प्लांट से, ठीक है, कोई भी फ्लोरिजन को आइसोलेट नहीं कर पाया प्लांट से। केवल लोग ऐसा अज्यूम करते हैं कि एक ऐसा हार्मोन है जो कि फोटो पीरियड, जब फेवरेबल कंडीशन मिलती है फोटो पीरियड की तब प्रोड्यूस होता है और इसकी वजह से जो है फ्लावरिंग होती है प्लांट में, ठीक है, इसीलिए इसको हाइपोथेटिकल कहते हैं क्योंकि इसका कोई आइसोलेशन आज तक नहीं कर पाया, ठीक है। तो florigen is produced in favourable conditions in plant, ठीक है। इन्होंने ये बताया कि फ्लोरिजन एक हार्मोन है जो कि फेवरेबल फोटो पीरियड के कंडीशन में प्लांट जो है प्रोड्यूस करता है और ये एक फ्लावरिंग हार्मोन है जो कि फ्लावरिंग कराता है फिर, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि फ्लोरिजन जो है किस चीज़ से बना हुआ है या फिर किन किन चीज़ों से मिलकर के बना है, तो फ्लोरिजन इज इक्वल टू क्या है, जिबरलिन्स प्लस एंथेसिन्स। तो फ्लोरिजन जो है ये एक हार्मोन है और ये बना किससे है, जिबरलिन क्या है, ये जिबरेलिक एसिड है, जिबरेलिक एसिड का ही नाम है जिबरलिन, ठीक है। तो जिबरलिन मतलब ये जिबरेलिक एसिड जो कि खुद एक प्लांट हार्मोन है प्लस एंथेसिन्स। ऐसा अज्यूम किया जाता है कि जो एंथेसिन है इसका कैसा नेचर है, ये एक स्टेरॉयड है, परहैप्स स्टेरॉयड, मतलब शायद ये स्टेरॉयड नेचर का है, इसका भी पता नहीं है कि इसका एक्चुअल में नेचर क्या है, ठीक है। तो फ्लोरिजन किन दो चीज़ों से मिलकर के बना है, जिबरेलिक एसिड और एंथेसिन्स, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन बन सकता है कि फ्लोरिजन जो है किन दो कंपाउंड से मिलकर के बना हुआ है, तो आप ध्यान में रखेंगे इस चीज़ को कि फ्लोरिजन जो है जिबरेलिक एसिड और एंथेसिन से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। और इसका काम क्या है, फ्लावरिंग करना, ठीक है। photoperiodism के दौरान इसका काम होता है ये फ्लावरिंग कराता है, ठीक। अब शॉर्ट डे प्लांट और लॉन्ग डे प्लांट के केस में अगर हम फ्लोरिजन की स्टडी करना चाहें तो ये बताया गया है कि शॉर्ट डे प्लांट्स जो होते हैं उनमें एंथेसिन्स जो है पहले से प्रेजेंट होता है। पहले से प्रेजेंट का मतलब कि ऑलरेडी सिंथेसाइज्ड रहता है, ठीक है।
और जब फेवरेबल फोटो पीरियड मिलता है, favourable photoperiodic condition short day plant को मिलता है, तब वो अपने अंदर क्या करता है, जिब्रेलिक एसिड की सिंथेसिस शुरू करता है, ठीक है। उसके अंदर फ्लोरिजन पहले से प्रेजेंट नहीं होता है। शॉर्ट डे प्लांट में एंथेसिन्स पहले से सिंथेसाइज होकर रखा रहता है, लेकिन जब फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन आती है तो जिब्रेलिक एसिड की सिंथेसिस होती है शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग करने के लिए, ठीक है। तो अब ये एंथेसिन्स और जिब्रेलिक एसिड ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं, ये दोनों मिलकर के बनाते हैं फ्लोरिजन। अब ये फ्लोरिजन क्या करता है, शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग कराता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम लॉन्ग डे की बात, बात करें, लॉन्ग डे प्लांट की, तो लॉन्ग डे प्लांट में उल्टा होता है। लॉन्ग डे प्लांट के पास पहले से जिब्रेलिक एसिड सिंथेसाइज होकर पड़ा रहता है, ठीक है, पहले से जिब्रेलिक एसिड इसके पास सिंथेसाइज होकर पड़ा रहता है, और जब फेवरेबल फोटोपीरियोडिक कंडीशन मिलती है इन प्लांट्स को, तब ये सिंथेसिस करना शुरू करते हैं एंथेसिन्स की, और फिर ये दोनों मिलकर के बनाते हैं फ्लोरिजन। फिर फ्लोरिजन क्या करता है, फ्लावरिंग कराता है, ठीक है, उस पर्टिकुलर फोटो पीरियड में, ठीक। तो ये हो गया फ्लोरिजन का कॉन्सेप्ट। इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। आगे बात कर लेते हैं हम लाइट की क्वालिटी की, जो कि photoperiodism से रिलेटेड है। तो तीन तरीके के लाइट पे एक्सपेरिमेंट हुआ था और देखा गया था कि photoperiodism या फिर फ्लावरिंग पे क्या इफेक्ट पड़ा था। तो सबसे पहले अगर ग्रीन लाइट को लिया जाए तो ग्रीन लाइट जब प्लांट को दी गई थी तो ये देखा गया था कि ये फ्लावर इंड्यूस करने में इनएफिशिएंट था। मतलब जब प्लांट को ग्रीन लाइट से ट्रीट किया गया था तो ये देखा गया कि इसकी वजह से कोई फ्लावरिंग इंड्यूस नहीं हो रही थी प्लांट में। फिर लोगों ने, फिर साइंटिस्ट लोगों ने ब्लू लाइट दिया पौधे को, ठीक है। तो उन्होंने ये देखा कि प्लांट में पुअर फ्लावरिंग इंड्यूस हो रही है, मतलब थोड़ी बहुत फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं कह सकते कि हाँ ब्लू लाइट जो है बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग इंड्यूस करा रहा है और भर भर के फ्लावर्स आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा था, ठीक है। लेकिन जब उन्होंने रेड लाइट दिया तो उन्होंने ये देखा कि रेड लाइट जो है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में फ्लावर जो है प्रोड्यूस करा रहा था, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि फ्लावरिंग के लिए जो है सबसे अच्छा लाइट कौन सा है, रेड लाइट है, ठीक है। अब रेड लाइट और लाइट्स की हम बात कर लिए हैं, इसका कनेक्शन मैं आगे photoperiodism से आपको बताऊंगी, ठीक है, क्यों मैंने आपको लाइट के बारे में बताया। उसके बाद हम देखते हैं organ of reception of photoperiodic stimulus, ठीक है। तो फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस जो है उसको रिसीव करने के लिए कौन सा ऑर्गन है प्लांट में, ठीक है। जैसे कि हमें अगर कोई कुछ भी देता है तो उसको रिसीव करने के लिए हमारे पास हाथ है, ठीक है, कोई कुछ देता है तो हम अपने हाथ से उसको रिसीव कर लेते हैं, ले लेते हैं। उसी तरीके से जब पौधे को फोटो पीरियड मिलता है, ठीक है, वो लाइट मिलती है तो उसको रिसीव करने के लिए, मैं फ्लावरिंग के सेंस में बात कर रही हूँ, ठीक है। फ्लावरिंग के सेंस में जब वो पर्टिकुलर लेंथ की लाइट मिलती है, ड्यूरेशन की लाइट जब उसको मिलती है, तो उस लाइट को रिसीव करने के लिए प्लांट के पास भी एक पर्टिकुलर ऑर्गन होता है, और उसी ऑर्गन की हम बात कर रहे हैं। जो ऑर्गन होता है वो है लीफ, ठीक है। जो पत्तियां होती हैं वो फोटो को रिसीव करती हैं, ठीक है। तो लीफ जो है ये वो ऑर्गन है जो कि फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस को रिसीव करता है। अब फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस क्या है, पिछली स्लाइड में मैंने बताया था कि फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस है जो कि हार्मोनल नेचर का होता है।
याद आया आपको? फ्लोरिजन जो है ये फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस है जो कि फ्लावरिंग कराता है, ठीक है। तो लीव्स क्या है? Leaves are organ of reception of photoperiodic stimulus which is experimentally verified by grafting experiment, ठीक है। तो लीव्स जो है जो कि फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस को मतलब फ्लोरिजन को मतलब लाइट को रिसीव करता है और फिर लीव्स में ही, पत्तियों में ही फ्लोरिजन प्रोड्यूस होता है, ठीक है। फ्लोरिजन का जो अगर हम क्वेश्चन आया कि फ्लोरिजन जो है कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, किस ऑर्गन में, तो लीव्स जो होती हैं पत्तियाँ, वहाँ पे फ्लोरिजन बनता है और उसके बाद वो ट्रांसलोकेट होता है, ट्रांसपोर्ट होता है जहाँ पे भी फ्लावरिंग होती है। जैसे प्लांट के मोस्टली टिप पोर्शन पे, टॉप वाले रीजन पे फ्लावरिंग होती है, तो वो ट्रांसलोकेट करके वहाँ पे जाता है और फिर फ्लावरिंग को इंड्यूस कराता है, ठीक है। बनता वो पत्तियों में है, ठीक है। और अब पत्तियां ही फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस को रिसीव करने का काम करती हैं, इसको प्रूव किया गया था कुछ ग्राफ्टिंग एक्सपेरिमेंट करके, ठीक है, जो कि आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बस इतना पता होना चाहिए कि ग्राफ्टिंग एक्सपेरिमेंट किया गया था जिसे ये प्रूव किया गया था कि जो लीव्स होती हैं यही रिसीव करती हैं फोटोपीरियोडिक स्टिमुलस को, ठीक। अब हम पढ़ते हैं phytochrome के बारे में जो कि फ्लावरिंग में इन्वॉल्व है, ठीक है। तो phytochrome क्यों पढ़ते हैं और यहाँ पे जो हमने लाइट का कॉन्सेप्ट दिया कि कौन सी क्वालिटी ऑफ लाइट जो है जो कि फ्लावरिंग कराती है, उनमें क्या रिलेशन है और phytochrome का photoperiodism में क्या रिलेशन है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे अच्छे से। अब पहले हमने पढ़ा कि रेड लाइट जो है उसकी वजह से काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है प्लांट में, ठीक है। अब रेड लाइट ऐसा क्या कर रहा है जिसकी वजह से फ्लावरिंग हो रही है, या फिर रेड लाइट से ही क्यों फ्लावरिंग हो रही है, इसके बारे में हम बात करेंगे और उन सारे सवालों का जवाब आपको इस स्लाइड में मिलेगा, वो जवाब देगा phytochrome, ठीक है। इसलिए phytochrome को पढ़ना इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक। तो हम पढ़ते हैं phytochrome के बारे में। तो दो साइंटिस्ट थे, बोर्थविक एंड हेंड्रिक्स, ठीक है, इन 1952 इन दोनों लोगों ने ये बताया कि फोटोरिसेप्टिव पिगमेंट, एक फोटोरिसेप्टिव पिगमेंट है जिसका नाम है phytochrome, ठीक है, जो कि प्लांट में इन लोगों ने देखा था, ठीक है। प्लांट में इन लोगों ने ये बताया, इन्होंने ये कहा, प्लांट में नहीं, बेसिकली इन्होंने प्लांट पे नहीं किया था, इन्होंने ये कहा कि एक फोटोरिसेप्टिव पिगमेंट है जिसका नाम है phytochrome, ठीक है। एंड phytochrome, अब फोटोरिसेप्टिव पिगमेंट का मतलब क्या हुआ कि फोटो मीन्स होता है लाइट और रिसेप्टिव का मतलब रिसीव करने वाला, ठीक है। तो लाइट को रिसीव करने वाला एक पिगमेंट था जिसका नाम था phytochrome. तो इन लोगों ने यही बताया कि phytochrome जो है एक पिगमेंट है जिसको, जो कि फोटो या फिर लाइट को रिसीव करता है, ठीक। अब बात करते हैं phytochrome is a bright blue और ब्लूइश ग्रीन पिगमेंट। इसका कलर अगर हम देखें तो phytochrome जो है ये ब्राइट ब्लू या फिर ब्लूइश ग्रीन पिगमेंट है, ठीक। Which was first of all isolated from plasma membrane of alga Mosaica, ठीक है। तो सबसे पहले इसको आइसोलेट किया गया था एक एल्गी से जिसका नाम है मोजेशिया, ठीक है। मोजेशिया एल्गी से, मोजेशिया के प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सबसे पहले फाइटो हार्मोन को आइसोलेट किया गया था, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि phytochrome जो है ये एल्गी में भी पाया जा रहा है और प्लांट में भी पाया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि ये केवल प्लांट में ही प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये एल्गी में भी पाया जा रहा है क्योंकि सबसे पहले इसको एल्गी से ही आइसोलेट किया गया था, ठीक। इस एरिया से भी Question पूछे जाते हैं, ठीक है, कि phytochrome जो है ये केवल प्लांट में होता है या फिर अदर ऑर्गेनिज्म में भी पाया जाता है, ठीक है। तो क्योंकि ये एल्गी से निकाला गया था तो आप समझ सकते हैं कि ये केवल प्लांट में ही रेस्ट्रिक्टेड नहीं है, ये अदर ऑर्गेनिज्म में भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, phytochrome has a light absorbing और light detecting portion that is chromophore, ठीक है। तो phytochrome के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें कि phytochrome जो है किस चीज़ से बना हुआ है या फिर इसके कितने पार्ट्स हैं, तो बेसिकली phytochrome जो होता है इसमें दो पार्ट होते हैं। पहला जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करता है या फिर लाइट को डिटेक्ट करने वाला जो पोर्शन होता है उसको हम कहते हैं क्रोमोफोर, ठीक है। और दूसरा पार्ट जो होता है वो है प्रोटीन, ठीक है। तो क्रोमोफोर जो है, सॉरी phytochrome जो है ये इसके दो पार्ट होते हैं। पहला होता है क्रोमोफोर जो कि लाइट को डिटेक्ट करता है या फिर उनको एब्जॉर्ब करने का काम करता है, और दूसरा वाला जो पार्ट होता है वो बना होता है छोटे से प्रोटीन से जिसकी साइज है 1,24,000 डाल्टन, ठीक है। <clears throat> आगे देखते हैं phytochrome के बारे में कुछ और चीज़ें देखते हैं, उसके बाद हम Question डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो phytochrome का स्ट्रक्चर हमने देख लिया, अब हम कुछ और चीज़ें देखते हैं जैसे कि phytochrome occurs in two forms. अब phytochrome जो है ये दो फॉर्म में अवेलेबल होता है या फिर प्लांट में या ऑर्गेनिज्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। कौन कौन से फॉर्म है? P R and P F R, ठीक है। P R and P F R that is red light and far red light absorbing forms, ठीक। तो दो फॉर्म है पी आर और P F R. P R जो है ये रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है और पी एफ आर जो है ये फार रेड लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करता है, ठीक है। दो फॉर्म है पी आर और P F R. P R red light को एब्जॉर्ब करता है और पी एफ आर जो है ये फार रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है, ठीक। And this two forms are interconvertible. Most important point of this is interconvertible. Interconvertible का मतलब क्या है? ये पी आर और पी एफ आर ये दोनों ही एक दूसरे से, मतलब कभी पी आर के फॉर्म में है तो वो पी एफ आर में बदल जाएगा, फिर अगर वो पी एफ आर में है तो वो पी आर में बदल जाएगा। मतलब ये एक दूसरे से इंटरकन्वर्ट होते रहते हैं, बदलते रहते हैं। कभी एक फॉर्म में रहेंगे फिर दूसरे में चेंज हो जाएंगे, फिर ये वापस से उसी फॉर्म में आ जाएंगे। तो इस तरीके की जो चेंजिंग होती है उसको कहते हैं इंटरकन्वर्टेबल चेंजेस, ठीक है। तो ये दो फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं और ये इंटरकन्वर्टेबल फॉर्म्स होते हैं, ठीक।
अब P R absorbs red light, जो कि मैंने बता दिया आपको किस वेवलेंथ की लाइट वो एब्जॉर्ब करता है। अगर उसकी बात करें तो लगभग 667 नैनोमीटर की जो वेवलेंथ की लाइट होती है रेड लाइट, उसको एब्जॉर्ब करता है P R and immediately converted to P F R, ठीक है। पी आर फॉर्म जो है जैसे ही इसको रेड लाइट मिलती है वो तुरंत ही कन्वर्ट हो जाता है किसमें, पी एफ आर फॉर्म में, ठीक। अब P F R absorb for red light, for red light का वेवलेंथ कितना होता है, लगभग 730 नैनोमीटर, ठीक है। अब पी एफ आर फॉर्म जो है इसको जैसे ही फॉर रेड लाइट मिलती है ये तुरंत फॉर रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है और क्विकली कन्वर्ट हो जाता है वापस से पी आर फॉर्म में। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, ये दोनों ही फॉर्म इंटर कन्वर्टेबल है, ठीक है। पी आर को जैसे ही रेड लाइट मिली वो कन्वर्ट हो गया पी एफ आर में, फिर पी एफ आर को जैसे ही फॉर रेड लाइट मिली वो तुरंत कन्वर्ट हो जाता है पी आर फॉर्म में, ठीक है। कुछ, कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे डायग्राम में समझाया गया है सेम चीज़ को जो ऊपर लिखा हुआ है कि ये पी आर फॉर्म है, ठीक है। जैसे ही रेड लाइट मिली, ठीक है, अब रेड लाइट कब मिलती है, दिन के समय में, ठीक है। दिन के समय में जैसे ही रेड लाइट मिली पी आर फॉर्म जो है रैपिडली कन्वर्ट हो गया पी एफ आर फॉर्म में, ठीक है। अब रात के समय में पी एफ आर को मिलता है फॉर रेड लाइट, ठीक है, ये फॉर रेड लाइट है जो कि रात के समय में मिल रही है। अब क्या हो रहा है कि ये पी एफ आर जो है कन्वर्ट हो जा रहा है पी आर में, लेकिन दिन के समय में आप देख रहे हैं रैपिड कन्वर्जन हो रहा है, ठीक है। पी आर जो है रेड लाइट मिलते ही रैपिडली जो है पी एफ आर में बदल जा रहा है, लेकिन रात के समय में जब पी एफ आर को फॉर रेड लाइट मिलती है तो वो तुरंत ही पी आर में नहीं बदलता, वो स्लोली स्लोली जो है उसका कन्वर्जन होता है। ये प्रोसेस जो है स्लोली स्लोली होता है, ठीक है। दिन के समय में ये कन्वर्जन जो है फास्ट होता है, रात के समय में पी एफ आर से पी आर में जो बदलना होता है ये प्रोसेस काफ़ी स्लो होता है, ठीक है। और ये जो कन्वर्जन होता है रात के समय में पी एफ आर से पी आर में, इस प्रोसेस को एक टर्म दिया गया है, इस टर्म को कहते हैं डार्क रिवर्जन, ठीक है। यही प्रोसेस जो है पी एफ आर से पी आर में बदलना रात के समय में स्लो मोशन में, मतलब स्लोली कन्वर्जन होता है, और इसी प्रोसेस को डार्क रिवर्जन कहा जाता है, जिससे कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरे डायग्राम में भी समझ लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें, जैसे कि अब पी आर को रेड लाइट मिली, ये पी एफ आर में बदल गया, ये तो आपको पता है। अब फॉर रेड लाइट जब पी एफ आर को मिली तो ये वापस से पी आर में बदल गया, ठीक है, ये आप जानते हैं। अब पी एफ आर जो है डार्क कंडीशन में पी आर में बदल रहा है, इसको डार्क कन्वर्जन कहते हैं, डार्क रिवर्जन कहते हैं, ये भी आप जानते हैं। लेकिन एक और चीज़ है जो आप नहीं जानते हैं, वो ये है कि जो पी आर फॉर्म होता है ये इनएक्टिव होता है इन डार्क कंडीशन, ठीक है। पी आर फॉर्म जो है ये इनएक्टिव फॉर्म है phytochrome का, और पी एफ आर जो है पीएफआर जो है ये एक्टिव फॉर्म है phytochrome का, ठीक है। phytochrome दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, पीआर और पीएफआर। पीआर फॉर्म जो है ये इनएक्टिव होता है, लेकिन पीएफआर जो है एक्टिव होता है, ठीक है। पीआर इनएक्टिव होता है, जब इसको रेड लाइट मिलती है तो ये पीएफआर में बदलता है और पीएफआर फॉर्म जो है एक्टिव हो जाता है। अब वापस से जब पीएफआर जो कि एक्टिव फॉर्म है इसको फॉरवर्ड लाइट दी गई तो वापस से ये पीआर में बदल गया और पीआर जो है फिर से इनएक्टिव हो गया। इसका मतलब क्या हो रहा है, एक्टिव होने के लिए phytochrome को रेड लाइट चाहिए और इनएक्टिव होने के लिए क्या चाहिए, फॉर रेड लाइट चाहिए, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। कुछ फंक्शन है phytochrome के, photoperiodism के अलावा कुछ अदर फंक्शन है, ठीक है, जिनको हम डिस्कस कर लेते हैं। मैंने केवल 10 फंक्शन यहाँ पे दिखाए हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे रिस्पॉन्स हैं जो कि phytochrome जो है प्ले करता है, ठीक है, प्लांट के अंदर। तो कुछ रिस्पॉन्स यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक, बाकी के आप बाद में देख लीजिएगा, उतने इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैंने उनको मेंशन नहीं किया है। जैसे कि पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है photoperiodism, जो कि हम अभी पढ़ रहे थे, ठीक। दूसरा है सीड जर्मिनेशन, फिर ये इलोंगेशन कराते हैं लीफ का, पेटियोल का, स्टेम का, ठीक है। उसके अलावा हाइपोकोटाइल हुक अनफोल्डिंग, जैसे हाइपोकोटाइल जो है उसमें कुछ हुक लाइक स्ट्रक्चर इस तरीके का अगर बना हुआ है, ठीक है, तो उसकी भी अनफोल्डिंग करने में phytochrome का रोल देखने को मिलता है, ठीक है। फिर ये ग्रास लीफ की अनफोल्डिंग भी कराता है, सेक्स एक्सप्रेशन में भी इसका रोल देखने को मिलता है। फ्लावरिंग इंडक्शन आप जानते हैं, फ्लावरिंग इंडक्शन कराता है ये। बड डॉर्मेंसी में भी रोल होता है, प्लास्टिड मॉर्फोलॉजी में भी रोल है और कॉटलिडॉन की इनलार्जमेंट भी कराता है, और भी बहुत सारे फंक्शन है इसके, ठीक है। तो ये हो गया photoperiodism और phytochrome का कॉन्सेप्ट। अब हम चलते हैं Question practice की तरफ और कुछ Question डिस्कस करते हैं और साथ ही कुछ एक्सपेरिमेंट भी देखेंगे जिनसे Question आते हैं। तो पहला Question है, chrysanthemum flowers in winter because. Chrysanthemum जो है एक प्लांट है, कहा जा रहा है कि क्राइजेंथेमम जो है वो ठंडी के दिनों में फ्लावरिंग करता है, क्यों? Because पहला ऑप्शन है they are short day plants, दूसरा है they love cool nights of winter, तीसरा है they are long day plants and चौथा है they hate warm nights of summer, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा इसका पहला, they are short day plants, because मैंने आपको बताया था कि क्राइजेंथेमम और जैंथियम जो हैं ये दोनों शॉर्ट डे प्लांट के मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जिनसे Question पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इन्हें आप याद रखेंगे, क्राइजेंथेमम जो है शॉर्ट डे प्लांट है, इसी वजह से ये विंटर सीजन में फ्लावरिंग करता है। क्यों? क्योंकि विंटर सीजन में दिन जो है छोटा होता है, ठीक। दूसरा Question है, ए हाइपोथेटिकल केमिकल और hormone involve in the flowering of plant is, मतलब कि एक ऐसा हार्मोन जो कि हाइपोथेटिकल है, जो कि फ्लावरिंग में इन्वॉल्व हो रहा है प्लांट के, तो वो कौन सा हार्मोन या कौन सा केमिकल है? फ्लोरिजन है, जिब्रेलिन है, काइनेटिन है या फिर एथाइलिन है, ठीक है। तो आप बताइए कौन सा है जो हाइपोथेटिकल हार्मोन है, ठीक है, फ्लोरिजन, ठीक।
अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा कि फ्लोरिजन जो है ये एक हाइपोथेटिकल हार्मोन माना जाता है क्योंकि अभी तक इसका आइसोलेशन नहीं हो पाया, लेकिन ऐसा अज्यूम किया जाता है कि कोई ऐसा हार्मोन है जो कि फ्लावरिंग को इंड्यूस करता है प्लांट के केस में, ठीक। तो राइट आंसर है फ्लोरिजन। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the long day plant. अभी हमने शॉर्ट डे का एग्जाम्पल देखा क्राइसेंथेमम और जैंथियम। अब हम बात करते हैं लॉन्ग डे प्लांट, क्योंकि इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप देख रहे हैं क्वेश्चन इसी तरीके से सिंपल क्वेश्चन आते हैं, कुछ एग्जाम्पल दो चार आपको याद रखना है बस। तो ऑप्शन है टोबैको एंड पोटैटो, दूसरा है शुगर केन, तीसरा है वीट एंड रेडिश, फिर चौथा है क्राइसेंथेमम। तो क्राइसेंथेमम का क्वेश्चन अभी आपने सॉल्व किया, तो ये ऑप्शन तो पहले ही नहीं होगा क्राइसेंथेमम, क्योंकि ये शॉर्ट डे प्लांट है, ठीक है। उसके अलावा ये शुगर केन और टोबैको एंड पोटैटो ये सारे के सारे जो हैं शॉर्ट डे प्लांट्स हैं, ठीक। तो बचा कौन सा ऑप्शन? तीसरा, वीट एंड रेडिश, ठीक है। अगर आपको याद नहीं होता है तो भी आप कॉमन सेंस से ये सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन, क्योंकि वीट और रेडिश ये दोनों ही जब ठंड पड़ती है तब बोए जाते हैं, ठीक है। लेकिन इनमें फ्लावरिंग कब होती है? फ्लावरिंग होती है जब दिन लंबा होने लगता है, धूप ज़्यादा होती है, दिन बड़ा हो जाता है, ठीक है, उस टाइम पे फ्लावरिंग होती है इनमें। तो ये कैसे प्लांट हुए? लॉन्ग डे प्लांट, ठीक है। तो आप याद रखेंगे गेहूं, मूली ये सब लॉन्ग डे प्लांट के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, effect of length of the day that is light duration on flowering is called, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि लाइट ड्यूरेशन का जो इफेक्ट होता है या फिर डे लेंथ का जो इफेक्ट होता है फ्लावरिंग पे, उसको हम क्या कहते हैं? फोटो रेस्पिरेशन कहते हैं, या फिर photoperiodism कहते हैं, या फिर फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं, या फिर ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो क्या कहते हैं? photoperiodism, ठीक है। Photo means light, period, periodism से क्या हो जाएगा? पीरियड, और इसका मैकेनिज्म, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? लाइट ड्यूरेशन का फ्लावरिंग पे जो इफेक्ट होता है उसको कहते हैं photoperiodism. अगला क्वेश्चन देखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन में एक्सपेरिमेंट भी आ जाएगा और कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी आ जाएगा। तो क्वेश्चन देखते हैं, what is the effect on the flowering if a flash of red light is followed by far red light. Question में ये बोला जा रहा है कि फ्लावरिंग पे क्या इफेक्ट पड़ेगा अगर रेड लाइट की फ्लैश प्लांट पे डाली जाए और उसके जस्ट बाद जो है फार रेड लाइट डाल दी जाए। तो ऐसा क्वेश्चन करने के लिए आपको कुछ कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, साथ ही कुछ एक्सपेरिमेंट भी पता होने चाहिए, ठीक है। तो हम पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं, उसके बाद एक्सपेरिमेंट देखेंगे। अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया तो एक्सपेरिमेंट में कुछ भी नहीं है, ठीक है, सब कुछ कॉन्सेप्ट पे डिपेंड करता है। तो दो, दो पॉइंट हैं, सिंपल से पॉइंट है, समझ लेते हैं उनको। It is considered that during day time PFR form accumulates in plants which is inhibitory to flowering in short day plant and stimulatory to flowering in long day plant. कहने का मतलब ये है कि जो पी एफ आर फॉर्म है ये शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग को रोकने का काम करता है, जबकि लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग को बढ़ाता है। अब दिन के समय में जो पी एफ आर है ये प्लांट में इकट्ठा होता है और फिर क्या करता है, शॉर्ट डे प्लांट में ये फ्लावरिंग को रोक देता है, जबकि लॉन्ग डे प्लांट में ये फ्लावरिंग को स्टिमुलेट करता है, बढ़ाता है, ठीक है। और उसी तरीके से <clears throat> दूसरा पॉइंट ये कहता है कि during night P R form accumulates in plants which is stimulatory to flowering in short day plants and inhibitory to flowering in long day plant. अब उसका जस्ट उल्टा हो गया, ये वाला P R, P F R के सेंस में था, दूसरी लाइन है पी आर के सेंस में। पी आर रात के समय में इकट्ठा होता है और फिर ये शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग कराता है, जबकि लॉन्ग डे प्लांट के केस में ये फ्लावरिंग को इनहिबिट करता है, ठीक है। अब इसको याद रखने का ट्रिक अगर मैं बताऊं आपको तो ट्रिक ये है कि जैसे पी आर है, पी आर में दो अल्फ़ाबेट हैं, पी और आर, ठीक है। उसी तरीके से शॉर्ट डे प्लांट जो है उसमें शॉर्ट शब्द आ रहा है, ठीक है, शॉर्ट मतलब छोटा, ठीक है। और अगर हम पी एफ आर देखें तो पी आर के कंपैरिजन में इसमें तीन अल्फ़ाबेट है, पी एफ आर, ठीक है। पी आर में दो अल्फ़ाबेट मतलब ये छोटा, और पी एफ आर में तीन अल्फ़ाबेट मतलब ये बड़ा। और शॉर्ट डे प्लांट और लॉन्ग डे प्लांट में शॉर्ट और लॉन्ग वैसे भी आ रहा है, ठीक है। तो पी आर क्या करेगा, शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग कराएगा, ठीक है। और पी एफ आर बड़ा है तो पी एफ आर क्या करेगा, लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग कराएगा। ये याद रखने का ट्रिक है कि पी आर क्या करता है, शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग कराता है। अब अगर शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग करा रहा है तो लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग को इनहिबिट कर रहा होगा, ठीक है। उसी तरीके से पी एफ आर जो है बड़ा शब्द है, वो क्या करेगा, लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग कराएगा और शॉर्ट डे प्लांट में इनहिबिट करेगा। बस इतना सा ही फंडा है इस पूरे स्लाइड का, जो कि आपको याद रखना है। अब अगर इसका कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊं कि ऐसा क्यों हो रहा है कि पी एफ आर जो है ये लॉन्ग डे में फ्लावरिंग को बढ़ा रहा है और पी आर जो है ये शॉर्ट डे में फ्लावरिंग को बढ़ा रहा है, तो उसके लिए हमें phytochrome का कॉन्सेप्ट दिमाग में लाना होगा, ठीक है। तो phytochrome जो होता है वो दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये आपको पता है, ठीक है। तो जब पी आर फॉर्म होता है वो इनएक्टिव होता है और पी आर को जैसे ही लाइट मिलती है, मतलब रेड लाइट, ठीक है, रेड लाइट, जो रेड लाइट मिलती है तो पी आर क्या हो जाता है, पी एफ आर में चेंज हो जाता है, ठीक है। और रेड लाइट कब मिलती है, दिन के समय में, ठीक है। तो दिन के समय में क्या होता है, जब रेड लाइट मिली तो पी आर चेंज हो गया पी एफ आर में, इसका मतलब दिन के समय में पी आर जो है बहुत ज़्यादा, पी एफ आर जो है बहुत ज़्यादा बन रहा है। वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है कि ड्यूरिंग डे टाइम, दिन के समय में पी एफ आर जो है एक्यूमुलेट होता है, है ना। दिन के समय में पी एफ आर जो है इकट्ठा होता है प्लांट में और फिर ये क्या करता है, शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग को इनहिबिट करता है। मतलब अगर प्लांट को रेड लाइट दी जाए तो रेड लाइट की वजह से क्या होगा, पी एफ आर बनेगा। पी एफ आर क्या करेगा, प्लांट में इकट्ठा होगा और वो शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग को रोक देगा।
ठीक है, और लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग को बढ़ा देगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब ये भी है कि अगर रेड लाइट दिया जाए तो लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग बढ़ेगी, लेकिन वहीं शॉर्ट डे प्लांट में क्या होगा, फ्लावरिंग जो है रुक जाएगी, इनहिबिट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि रेड लाइट मिलते ही पीएफआर बन रहा है और पीएफआर जो है क्या करता है, इनहिबिट करता है शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग को। ठीक है, और लॉन्ग डे प्लांट में बढ़ाता है। ठीक है, ये हो गया कॉन्सेप्ट। उसी तरीके से अगर हम दूसरे लाइन को समझना चाहें तो रात के रात के टाइम पे क्या होता है, पीआर एक्यूमुलेट होता है। क्यों? क्योंकि रात के समय में फार रेड लाइट होती है और फार रेड लाइट पीएफआर को जैसे ही मिलती है वो एब्जॉर्ब करके पीआर में बदल जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, पीआर का अमाउंट ज़्यादा हो जाता है। पीआर ज़्यादा इकट्ठा हो जाएगा तो वो क्या करेगा, शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग कराएगा। ठीक है, अब शॉर्ट डे प्लांट में वो फ्लावरिंग करा रहा है तो क्या होगा, लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग को इनहिबिट करेगा। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं या तो हम पीआर और पीएफआर के फॉर्म में बात करें या फिर हम रेड लाइट और फार रेड लाइट के कॉन्सेप्ट में बात करें। ठीक है, जब रेड लाइट देंगे तो क्या होगा, रेड लाइट देने पे पीएफआर बनेगा और वो लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग कराएगा। मतलब हम ये कह सकते हैं कि रेड लाइट देने पे लॉन्ग डे में फ्लावरिंग हो रही है और जब हम फॉर रेड लाइट दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, पीआर बन रहा है जिससे शॉर्ट डे में फ्लावरिंग हो रही है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि फॉर रेड लाइट देने पे शॉर्ट डे में फ्लावरिंग हो रही है। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और यही कॉन्सेप्ट जो है इस क्वेश्चन में लगाया गया है। उसके अलावा और भी कॉन्सेप्ट है जो हम एक्सपेरिमेंट से समझते हैं, तब हम क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, ये एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, जिसमें ऊपर जो रेड वाला फ्लावर है ये शॉर्ट डे प्लांट है और नीचे जो ये ब्लू कलर का फ्लावर दिख रहा है ये लॉन्ग डे प्लांट है। ठीक है, कुछ कंडीशन दी गई है। जो ग्रे कलर है यहाँ पे ये नाइट के या फिर डार्क पीरियड को दिखा रहा है और येलो कलर जो है ये लाइट पीरियड को दिखा रहा है। ठीक है, बीच में ये जो लाइन खींची गई है ये क्रिटिकल नाइट लेंथ है। ठीक है, critical night length, critical night length की जरूरत होती है। क्रिटिकल नाइट लेंथ से ज़्यादा ड्यूरेशन जब डार्कनेस का होगा तब शॉर्ट डे में फ्लावरिंग होगी। ठीक है, ये आपको पता है। और अगर कम होगा तो लॉन्ग डे में फ्लावरिंग होगी। ठीक है, तो अब हम देखते हैं पहला कंडीशन जो है उसमें क्या हो रहा है। ये क्रिटिकल लाइन है, क्रिटिकल नाइट लेंथ की लाइन है। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, नाइट की लेंथ जो है क्रिटिकल से कम है, है ना, और लाइट की पीरियड जो है ज़्यादा है। तो अब क्या होगा, जब क्रिटिकल से कम की डार्कनेस मिल रही है तो शॉर्ट डे में फ्लावरिंग नहीं होगी, है ना। यहाँ पे आप देख रहे हैं शॉर्ट डे में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, लेकिन लॉन्ग डे में फ्लावरिंग हो रही है, क्योंकि long day long day plant में क्या चाहिए होता है, क्रिटिकल नाइट लेंथ से कम की डार्कनेस चाहिए होती है, जो कि यहाँ पे मिल रही है, इसलिए लॉन्ग डे में फ्लावरिंग हो रही है। ये नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। दूसरे एक्सपेरिमेंट में जस्ट उल्टा हो रहा है, क्रिटिकल नाइट लेंथ से ज़्यादा की डार्क पीरियड मिल रही है, जिसकी वजह से शॉर्ट डे प्लांट खुशी खुशी फ्लावरिंग कर रहा है और लॉन्ग डे प्लांट अब दुखी है, इसमें कोई फ्लावरिंग नहीं हो रही है। ठीक है, ये तो हो गया नॉर्मल कंडीशन। अब आते हैं एक्सपेरिमेंट पे।
जो तीसरा डायग्राम है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि क्रिटिकल नाइट लेंथ से ज़्यादा की लाइट सॉरी डार्क पीरियड दिया जा रहा है, है ना, डार्क पीरियड मिल रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से शॉर्ट डे में फ्लावरिंग होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया, बीच में रात के समय में थोड़ी देर के लिए रेड लाइट डाल दी गई। ये देखिए, थोड़ी देर के लिए रेड लाइट डाली गई। अब जब रेड लाइट डाली गई तो क्या हो जाएगा, शॉर्ट डे के लिए रेड लाइट क्या करता है, शॉर्ट डे में रेड लाइट क्या करता है, ये फ्लावरिंग को इनहिबिट करता है। और लॉन्ग डे के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, लॉन्ग डे को तो रेड लाइट चाहिए होती है। तो अब क्योंकि रेड लाइट डार्क पीरियड में दिया गया है तो क्या होगा, लॉन्ग डे प्लांट में फ्लावरिंग होगी, जबकि शॉर्ट डे में फ्लावरिंग नहीं होगी। अब दूसरे एक्सपेरिमेंट में देखिए, दूसरे में ये किया गया है कि अभी रेड लाइट दिया गया था रात के समय में, उसके बाद फॉर रेड लाइट दे दी गई। ये आप देख रहे हैं, फॉर रेड लाइट दे दी गई। अब क्या हो रहा है कि इस कंडीशन में, इस कंडीशन में रेड लाइट दी गई तो शॉर्ट डे में फ्लावरिंग नहीं हो रही थी, लेकिन जैसे ही फॉर रेड लाइट दी गई, आप देख रहे हैं शॉर्ट डे प्लांट में फ्लावरिंग होने लगी, जबकि यहाँ पे क्रिटिकल नाइट लेंथ को डिस्टर्ब किया गया है, नाइट को, इसकी डार्क पीरियड को लाइट देकर के डिस्टर्ब किया गया है, उसके बावजूद भी जब आप फॉर रेड लाइट दे रहे हैं तो शॉर्ट डे में फ्लावरिंग हो रही है, ठीक है। उसी तरीके से इस केस में आप देखिए तीसरे वाले में, इसमें क्या हो रहा है, पहले रेड लाइट दिया गया था, फिर फॉर रेड लाइट दिया गया, अब वापस से रेड लाइट दे दिया गया। अब जब रेड लाइट दिया गया तो क्या होगा, रेड लाइट बिल्कुल भी पसंद नहीं है शॉर्ट डे प्लांट को, क्या करेगा, वापस से फ्लावरिंग को रोक देगा रेड लाइट, तो अब शॉर्ट डे प्लांट में फिर से फ्लावरिंग नहीं हो रही है। लेकिन जैसे ही फिर से फॉर रेड लाइट दी गई इस वाले में, फिर से फॉर रेड दी गया, दिया, दिया गया, आप देख रहे हैं कि फिर से फ्लावरिंग होने लगी शॉर्ट डे में। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार बार डार्क पीरियड को डिस्टर्ब किया गया है लाइट दे देकर, उसके बाद भी फ्लावरिंग हो रही है, है ना। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, कॉन्सेप्ट केवल ये है कि जो रेड लाइट है उसके इफेक्ट को फॉर रेड लाइट जो है रिवर्स कर दे रहा है। उसी तरीके से अगर फॉर रेड लाइट का जो इफेक्ट है उस पर अगर उसके बाद रेड लाइट दिया जा रहा है तो रेड लाइट जो है फॉर रेड लाइट के इफेक्ट को रिवर्स कर दे रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि दोनों ही एक दूसरे के इफेक्ट को रिवर्स कर दे रहे हैं, और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि phytochrome जो है ये इंटर कन्वर्टेबल फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। पी आर पी एफ आर में बदल सकता है अगर रेड लाइट मिले, और पी एफ आर जो है फॉर रेड लाइट के प्रेजेंस में फिर से पी आर में चेंज हो सकता है। इसी की वजह से यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि एक लाइट जो है दूसरे लाइट के इफेक्ट को चेंज कर दे रही है, जिसकी वजह से फ्लावरिंग हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं हम Question पे। तो Question है कि फ्लावरिंग पे क्या इफेक्ट होगा जब हम रेड लाइट का फ्लैश जो है डालें और उसके बाद जस्ट बाद हम फॉर रेड लाइट डाल दें, तो क्या हो जाएगा। अभी आपने देखा फ्लावरिंग इज इंक्रीज्ड। हम इंक्रीज या डिक्रीज तब बताते जब यहाँ पे ये फ्लावरिंग के बाद ये बताते कि ये प्लांट कौन सा है, मतलब शॉर्ट डे प्लांट है या फिर लॉन्ग डे प्लांट है, ठीक है, तब हम बताते कि रेड लाइट या फॉर रेड लाइट डालने पे क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पे केवल नॉर्मल प्लांट के बारे में बोला गया है और ये कहा गया है कि रेड लाइट डाल के अगर हम फॉर रेड लाइट डालेंगे तो क्या होगा।
फ्लावरिंग इंक्रीज होगी, ये नहीं बता सकते हम क्योंकि यहाँ पे डिफाइन नहीं किया गया है कि किस टाइप का प्लांट है, ठीक है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। फिर flowering is decrease, same same चीज़ें अप्लाई होंगी, ये भी नहीं होगा। तीसरा है फ्लावरिंग स्टॉप्ड, ये भी नहीं होगा। चौथा क्या है, effect of red flash is reversed, ठीक है, तो ये हो जाएगा राइट आंसर कि जब हम रेड लाइट डाल रहे हैं फिर जस्ट हम फॉर रेड लाइट डाल दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, रेड लाइट का जो इफेक्ट है उसको वापस से फॉर रेड लाइट जो है रिवर्स कर दे रहा है, ठीक है, तो ये हो गया राइट आंसर। कुछ और क्वेश्चन है जैसे कि the pigment which absorb red and far red light is, तो ऐसा कौन सा पिगमेंट है जो कि रेड और फॉर रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है? पहला है जेंथोफिल, दूसरा है साइटोक्रोम, तीसरा है phytochrome और चौथा है कैरोटीन। तो आप सब जानते हैं कि phytochrome जो है ऐसा पिगमेंट है जो कि रेड और फॉर रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, which pigment controls photoperiodism, flowering, germination, stem elongation, stomatal opening and photomorphogenesis. तो वो कौन सा पिगमेंट है जो कि ये सारे प्रोसेस को कंट्रोल करता है? एंथोसाइनिन, दूसरा है phytochrome, तीसरा ऑप्शन है साइटोक्रोम, चौथा है क्लोरोफिल। तो अभी थोड़ी देर पहले पिछली कुछ स्लाइड्स के पहले मैंने बताया था आपको कि phytochrome जो है photoperiodism के अलावा और भी बहुत सारे रिस्पॉन्स जो है प्लांट में शो करता है। तो phytochrome जो है राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जो कि इतने सारे फंक्शन जो है प्ले कर रहा होता है, ठीक है। तो कंप्लीट हो गया photoperiodism. अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे वर्नलाइजेशन की डिटेल में और उसके साथ ही कुछ और क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे फ्लावरिंग से और वर्नलाइजेशन से related. So thank you so much for watching. Stay safe and keep learning.